तो क्यों ना दोस्तों, जब पर्यावरण की टॉपिक वाइज तैयारी कर रहे हैं तो हम लोग पर्यावरण संबंधी आंदोलन को पढ़ लें। आंदोलन, जी हाँ, इससे क्वेश्चन आपका बनता ही है। बहुत ही सॉलिड चीज़ है पर्यावरण आंदोलन, इससे 100% आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो चलिए ज्वाइन हो जाइए और नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल पर। और वीडियो को लाइक करके जल्दी से मेरे साथ शुरू करिए चिपको आंदोलन, जो कि पहला पर्यावरण संबंधी आंदोलन है। जी हाँ, अब चिपको आंदोलन ये किस राज्य से संबंधित है? एक प्रश्न, उत्तराखंड राज्य, इसका जवाब। चिपको आंदोलन का थीम क्या था, संबंध क्या था? तो दोस्तों ये संबंध था पेड़ों को काटने से। 1973 सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट ने इसको शुरू किया था। हालांकि प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा का ही नाम आता है। तो पहला पॉइंट क्लियर हुआ चिपको आंदोलन। इसके बाद एपिको आंदोलन, ये कर्नाटक राज्य उन्नीस सौ तिरासी, पांडुरंग हेगड़े, ये पेड़ से चिपकना, इससे रिलेटेड था। फिर साइलेंट वैली केरला 1973, सदाबहार वन के लिए साइलेंट वैली। नर्मदा बचाओ आंदोलन उन्नीस सौ पचासी, मेधा पाटेकर, अरुंधति नाथर और नायर एक्चुअली, आमिर खान, बाबा आमटे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों साल्ट प्रोडक्शन गुजरात, तमिलनाडु और Rajasthan. Iron production magnetites, haematite, limonite और सीडेराइट। अब क्या है मैग्नेटाइट्स, देख लीजिए, सबसे बेस्ट क्वालिटी का आयरन माना जाता है। ये काले कलर का होता है, इसमें धातु सात दशमलव दो प्रतिशत पाया जाता है। भारत में दक्षिण पूर्वी सिंगलैंड जो कि झारखंड, बारह जामदा झारखंड, बेल्लारी हासपेट कर्नाटक और बेला डील, बेला डीलर छत्तीसगढ़। हेमेटाइट ये लाल एवं भूरा रंग का होता है, इसमें धातु साठ से सत्तर प्रतिशत होता है भारत में। देखिए यहाँ पर कितने प्रतिशत आयरन लिखा हुआ है, तो देखिए पाँच दशमलव आठ परसेंट, ठीक है। लिमोनाइट देखिए ये पीले रंग का होता है, धातु 10 से 40 परसेंट जो है होता है। ये पश्चिमी बंगाल के रानीगंज में पाया जाता है। सीरे सॉरी सीडेराइट, इसमें अशुद्धियाँ पाई जाती हैं और धातु अड़तालीस प्रतिशत होती है, भूरे रंग का, ठीक है। अब आपको मैं आपको बता दूं आगे, लौह अयस्क के संचित भंडार जो कि कर्नाटक, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़। लौह अयस्क प्रोडक्शन स्टेट नंबर वन उड़ीसा, दूसरे पर गोवा और तीसरे पर कर्नाटक। तांबा झारखंड मोसाबानी प्लेस, राजस्थान खेतरी का मंडन, आंध्र प्रदेश अग्नि गुंडाला क्षेत्र गुंटूर जिला, मध्य प्रदेश मंजलखंड क्षेत्र बालाघाट जिला, सिक्किम सांगपो डीक्यू क्षेत्र, तांबा रिजर्व सेंटर राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, कर्नाटक, तांबा उत्पादन क्षेत्र मध्य प्रदेश, अभ्रक विश्व में 60 परसेंट अभ्रक विश्व का ये भारत में होता है, ठीक है। ये आग्नेय चट्टान में पाया जाता है। अभ्रक के प्रकारों की अगर बात करें तो दोस्तों सफ़ेद, हल्का गुलाबी और काला, बायोटाइट, मास्कोटाइट और रूबी अभ्रक। झारखंड में अभ्रक के क्षेत्र देखिए कोडरमा, हजारीबाग, गिरदी, बिहार नवादा गया क्षेत्र और आंध्र प्रदेश जो है नेल्लौर, विशाखापत्तनम। झीलों की अगर हम बात करें तो राजस्थान राज्य की झीलें, राजस्थान की झीलों में सागर व जयसमंद लगा होता है, जैसे जवाहर सागर, फतेह सागर, उदय सागर, यानी सागर शब्द और राजसमंद, उदय समंद, सांभर झील, डीडवाना झील, ये हैं राजस्थान के। तो कौन सा शब्द सागर और जयसमंद लगा रहता है। महाराष्ट्र की झील में लोनार, अब लोनार झील, लुनार की झील पूछ लेता है आपसे, महाराष्ट्र राज्य में उल्का पिंड के गिरने से ये बनी है। गुजरात की झील जो है ये सदा सरोवर झील। कर्नाटक विलंदूर झील, इस झील में कई बार आग लग चुकी है। मध्य प्रदेश में मोती झील और भोजताल, केरला में पोरियार झील और अष्टमुदी, पुलीकंठ तमिलनाडु। तो झील पूछ लेगा और पूछ लेगा ये किस राज्य में है, तो सिक्किम की चुलमू। चिल्का झील से क्वेश्चन आता है, उड़ीसा, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील। उत्तर प्रदेश की फुल्लर झील पीलीभीत में है, यातायात ट्रांसपोर्ट, पश्चिमी बंदरगाह। गुजरात कांडला बंदरगाह, कांडला एक्चुअली कांगला लिखा हुआ है यहाँ पर, न परिचित में मैं आपको बता दूँ। इसका ये दीनदयाल उपाध्याय नाम से भी हो गया है। इसका निर्माण 1930 में हुआ था। ये कृत्रिम बंदरगाह है। पंडित दीन उपाध्याय, दीनदयाल उपाध्याय इस बंदरगाह का नाम बदल के कर दिया गया है, कांडला बंदरगाह गुजरात। मुंबई, मुंबई बंदरगाह, ये मुंबई महाराष्ट्र में है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह और ये सालसेट द्वीप पर है, ठीक है। नहावा सेवा बंदरगाह महाराष्ट्र मुंबई बंदरगाह के कार्यभार को कम करने के लिए इसका निर्माण किया गया है। इसका नाम बदलकर जवाहरलाल नेहरू पोर्ट किया गया है। ये भारत का सबसे बड़ा कंटेनर वाला बंदरगाह है। यहाँ पर देखिए मार्मगुआ बंदरगाह, न्यू मैंगलोर बंदरगाह, कोच्चि बंदरगाह, ये पूछता है आपसे, ये एक प्राकृतिक बंदरगाह है। केरल राज्य के वैलेंटाइन द्वीप पर स्थित है। ये भारत का सबसे बड़ा शिपयार्ड वाला बंदरगाह होगा।
अब पूर्वी में तूतीकोरिन से क्वेश्चन आता है, तमिलनाडु राज्य में मन्नार की खाड़ी में स्थित है कृत्रिम बंदरगाह। चेन्नई डॉकयार्ड भारत का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह, कृत्रिम बंदरगाह, एन्नौर बंदरगाह तमिलनाडु, विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश, पारद्वीपीय हल्दिया बंदरगाह, इनसे क्वेश्चन बहुत कम आता है। तो यार बंदरगाह तक ही आज के वीडियो में जानो। अब आंतरिक जलमार्ग की अब बात करेंगे अगले वीडियो में, और ये पूरा नोट्स अगर आप प्राप्त करना चाहते हो तो व्हाट्सअप नंबर मैं दे रहा हूँ आप सबकी स्क्रीन पर देखिए, nine four five two two six seven four nine two, चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे, ये है हमारा व्हाट्सअप नंबर आपकी स्क्रीन पर। और इस पर अपना नाम, डिस्ट्रिक्ट नेम लिख करके मैसेज करें और रजिस्ट्रेशन करें। स्पेशल ग्रुप के मेंबर के बच्चों के साथ जुड़ें जिनसे आपको स्पेशल नोट्स दिए जा सकें, प्रैक्टिस सेट दिए जा सकें, स्पेशल क्लासेस दी जा सकें। तो बस नाम और डिस्ट्रिक्ट नेम लिख करके मैसेज करिए और आपको जो है प्रोसेस बता दिया जाएगा। Thank you.